हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का YT Education पे। चैनल पे नए हैं तो प्लीज चैनल को Subscribe जरूर कर लें, बेल आइकन दबा के, और Video पसंद आए तो एक लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। आज का जो हमारा टॉपिक है दोस्तों, ये टॉपिक है आपके भौतिकी विज्ञान से। तो इस चैप्टर के हमने 30 प्रश्न लिए हैं। इस 30 प्रश्न से संबंधित आपके परीक्षाओं में, एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आप भी इस Video को अंत तक जरूर देखिएगा और आंसर करने का प्रयास कीजिएगा। जहां पे हमने टॉपिक्स लिए हैं यहाँ पे प्रेशर्स का, प्रणोद यानी सैन्यता का, पृष्ठ तनाव का और प्रत्यास्थता का। तो ये टॉपिक से क्वेश्चन एग्जाम में देखे गए हैं प्रीवियस ईयर में, तो आपको भी यहाँ पे इन सभी टॉपिक के प्रश्न उत्तर देखकर जाने होंगे। चलिए शुरुआत करते हैं। 30 प्रश्न है, फटाफट देखते हैं। आप भी कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कीजिएगा। पहले प्रश्न पर लेकर चलते हैं सीधे दोस्तों, आपको यहाँ पे आप भी उत्तर करने का प्रयास जरूर करें। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, आंसर करने का प्रयास करें। जी हाँ, पहला क्वेश्चन कहता है कि एक पास्कल निम्नलिखित में से किसके बराबर होता है। तो ऑप्शन आपके सामने है, न्यूटन मीटर, न्यूटन प्रति वर्ग मीटर, या फिर न्यूटन प्रति मीटर, या फिर न्यूटन मीटर चुकता। तो आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, ये होता है हमारा जी हाँ न्यूटन प्रति वर्ग मीटर। क्यों भाई? तो आप लोग जो है प्रेशर का फॉर्मूला क्या पढ़े हैं, तो फोर्स बटे एरिया, यही पढ़ते हैं ना। तो फोर्स क्या है हमारा, न्यूटन से डिनोट करते हैं इसको, इसका इकाई क्या है, और एरिया को मीटर स्क्वायर से डिनोट करते हैं, तो न्यूटन प्रति वर्ग मीटर। तो ये ध्यान रखिएगा, बी उत्तर हो जाएगा हमारा। सवाल नंबर दो है दोस्तों, ताप की वृद्धि से किसी द्रव्य का पृष्ठ तनाव क्या होता है। देखिए पृष्ठ तनाव का अगर आपसे कोई फॉर्मूला पूछे ना, तो हमेशा बताना ये क्या होता है, ये व्युत्क्रमानुपाती होता है किसके, तापमान के। किसका होता है, तापमान का, यानी कि टेम्परेचर का, यानी कि उल्टा होता है। यानी कि पृष्ठ तनाव बढ़ेगा तो तापमान घटेगा और तापमान बढ़ेगा तो पृष्ठ तनाव घटेगा। तो यहाँ पे क्या बोल रहा है, ताप की वृद्धि से किसी द्रव्य का पृष्ठ तनाव क्या होगा, तो भाई बिल्कुल भाई घटेगा ना, क्योंकि ये क्या है, इसके व्युत्क्रमानुपाती है। तो आंसर कर लीजिएगा B is the correct answer, यहां से नोट कर सकते हैं। सवाल नंबर तीन पे चलते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। देखिए यहाँ पे जो बोला गया है कि तल तनाव यानी कि पृष्ठ तनाव की ही बात की गई है, तल तनाव के चलते या कारण अंडे जो है पानी पर तैरते हैं, ये बिल्कुल सही बात है। पृष्ठ तनाव उसका कम होता है इसलिए वो पानी पर तैरता है। ताप का वृद्धि होने से कैडमियम और कॉपर का तल तनाव बढ़ जाता है, तो ये भी बिल्कुल सही बात है। यहाँ पे ये भी पृष्ठ तनाव के चलते ही हो रहा है। द्रव्य का तल तनाव जितना अधिक होगा उसके द्वारा ग्रहित पृष्ठ क्षेत्रफल उतना ही कम होगा, ये भी बात बिल्कुल सही है। इसी फॉर्मूला के आधार पर ये सारी बातें लिखी गई हैं। तो यहाँ पे डी ऑप्शन आपका सही है, यानी कि सभी कथन हम सही कर सकते हैं। सवाल नंबर चार पे चलते हैं दोस्तों, तो केशिक तत्व, केशिक तत्व के कारण द्रव्य नली में चढ़ेगा यदि स्पर्श कोण। अब यहां से क्वेश्चन थोड़ा सा चेंज हुआ, केशिक तत्व के कारण द्रव्य में जो नली में तभी चढ़ेगा जब स्पर्श कोण का मान न्यूनतम होगा, सबसे कम होगा, है ना। यदि द्रव्य और द्रव्य अगर हम देखें दोस्तों, स्पर्श कोण क्या होता है, स्पर्श कोण का मान अधिक कोण होता है तो केशक नली जो होता है, केश नली जो होता है उसमें द्रव की ऊंचाई हमेशा बढ़ते जाता है। आपने थर्मामीटर देखा होगा, है ना, ये एक एग्जाम्पल है। थर्मामीटर में क्या देखे हैं तो आपने जो द्रव्य उसमें रहता है, जो पारा रहता है, उसकी ऊंचाई कब गिरने लगती है, जब आपका टेम्परेचर यहाँ पे बिलो होता है। तो ये आपका कम से कम न्यूनतम होगा सबसे, तो ही होगा ये। तो आंसर ए कर सकते हैं, न्यून कोण होना चाहिए, A is the correct answer यहाँ से आप कर सकते हैं। अच्छा देखिए, जब यदि द्रव और द्रव्य अणुओं के बीच लगने वाले ससंजक बल और द्रव और बर्तन के अणुओं के बीच लगने वाले असंसजक बल अधिक होता है तो द्रव्य बर्तन के तल में नहीं भिगो पाता है। तो यही उत्तर है हमारा, न्यून कोण बनेगा यहाँ पर। चलिए सवाल नंबर पांच पे चलते हैं। द्रव्य की बूंदें निम्नलिखित में से किसके कारण गोल हो जाती हैं? तो आंसर कर लीजिएगा भाई, पृष्ठ तनाव is the correct answer, note कर लीजिएगा। जी हाँ, पृष्ठ तनाव, चूंकि द्रव्य की बूंदें पृष्ठ तनाव के कारण ही गोल बनती हैं। जैसे कि आपने पारा को ही देखा होगा, पानी में जब डालेंगे तो वो गोल गोल बनता हुआ नजर आएगा उसका, क्योंकि उसका पृष्ठ तनाव क्या होगा तो कम होगा। तो ये आंसर कर लीजिएगा, D is the right answer, note कर सकते हैं। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों, यहाँ पे छह पे आंसर करेंगे। शीशे के छर्रे बनने बनाने के लिए है ना किस गुण का उपयोग किया जाता है? तो शीशे का छर्रा जो बनता है, जैसे कि आप आप अंटे खेले होंगे अगर बचपन में, तो वो भी एक शीशे का ही छर्रा होता है। तो शीशे का छर्रा बनने के लिए द्रव्य शीशे का पृष्ठ तनाव जो है वो गुण उसका उपयोग करता है और इससे वो बनता है। तो द्रव्य शीशे का पृष्ठ तनाव का हम लोग उपयोग करते हैं यहाँ पे, ठीक है। पृष्ठ तनाव का मात्रक मैंने आपको बता दिया दोस्तों, है ना, न्यूटन पर मीटर होता है, ये ध्यान रखिएगा, है ना, जो कि जो कि आपका फोर्स बटे एरिया होता है, ठीक है। और ये जो है एरिया अगर बोलेगा तो स्क्वायर कर दीजिएगा। और इसका पृष्ठ तनाव का वीमा पूछेगा तो वीमा पूछेगा तो M T M T to the power two ये होता है, ये ध्यान रखेंगे, ठीक है। सवाल नंबर चलते हैं सात पे, निम्नलिखित में से कौन सा यंत्र गेज दाब है ना, गेज दाब को मापने के लिए प्रयुक्त किया जाता है? गेज दाब क्या है भाई? तो जो दाब दाबों का अंतर मापा जाता है उससे, है ना, उसे गेज दाब कहते हैं। और गेज दाब दोस्तों द्रव्य के अंदर दाब और वायुमंडलीय दाब का अंतर कहते हैं, जिसको हम लोग गेज दाब कहते हैं। क्या भाई? तो द्रव्य के अंदर दाब है ना, कोई भी द्रव्य है, मान लीजिए कि पारा है, उसके अंदर जो दाब है, प्रेशर है, है ना, और साथ में वायुमंडल से जो इसको प्रेशर मिल रहा है, उसी के अंतर को हम लोग कहते हैं गेज दाब। तो ध्यान रखेंगे, आंसर क्वेश्चन पूछ सकता है। तो ये दाब्य अंतर मापी होता है, C is the correct answer. सवाल नंबर आठ पे चलते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए, एक ठोस वस्तु का द्रव्यमान 180 ग्राम तथा आयतन जो है उसका 360 सेंटीमीटर क्यूब है, तो जिसे कि जल में डाला जाता है तो वस्तु जल में क्या होगा, डूबेगा। तो किस कारण से? तो भाई बिल्कुल ये पृष्ठ तनाव के चलते ही वस्तु का घनत्व यहाँ पे क्या हो जाएगा, तो द्रव्यमान द्रव्यमान बटे वस्तु का घनत्व कैसे निकालते हैं, द्रव्यमान बटे आयतन, है ना। तो आयतन तो ये हो जाएगा हमारा कितना, 180 बटे 360, है ना। तो ये पॉइंट फाइव, पॉइंट फाइव क्या हो जाएगा, ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब हो जाएगा। ये आपका जो है क्या निकला, घनत्व निकला वस्तु का। और जल का घनत्व एक ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब होता है, यानी उससे कम है, तो ये ध्यान रखिएगा, जब कम होगा तो क्या होगा, तो वो तैरता रहेगा। जी हाँ, आंसर क्या कर लेंगे, तैरता रहेगा। सवाल नंबर चलते हैं नौ पे दोस्तों। एक वस्तु, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, का भार वायु में 32 जीएफ तथा जल में 28.8 जीएफ है, तो ठोस में अपेक्षित घनत्व निकालें। घनत्व का फॉर्मूला हमने आपको बताया अभी, जी हाँ, नोट कर लीजिए, वस्तु का वायु में भार बटे में वस्तु का जल में भार का आभासी कमी, तो ये कमी यहाँ पे हो रहा है, बिल्कुल यह देख सकते हैं आप लोग। तो बत्तीस बटे बत्तीस में से अट्ठाईस दशमलव आठ घटा दीजिए तो आएगा बत्तीस बटे थ्री पॉइंट टू यानी कि दस। तो हमारा क्या निकल जाएगा, अपेक्षित घनत्व यानी कि आर डी मान लीजिए इसको, है ना, तो ये निकल जाएगा दस इज द राइट आंसर. तो इस तरह के क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे और घबराना बिल्कुल नहीं है, है ना। चलिए सवाल नंबर थोड़ा चलते हैं यहाँ पे दस की तरफ आंसर करेंगे और ये क्वेश्चन को थोड़ा सा मैं जूम कर देता हूँ ताकि आपको साफ साफ दिखे। क्वेश्चन कहता है दोस्तों यहाँ पर कि तैराक को नदी के मुकाबले समुद्री पानी में तैरना आसान क्यों लगता है। देखिए समुद्र का जो पानी है उसमें क्या होता है भाई, वहां भी पृष्ठ तनाव का ही एग्जाम्पल है, ध्यान से सुन लीजिएगा, है ना। तो ये क्या होता है कि समुद्र पानी का घनत्व जो होता है साधारण पानी से ज्यादा होता है, तो जब ज्यादा होगा घनत्व ना तो वो क्या होगा, उस पर तैरने लगेगा, तो वो तैरते हैं लोग, ज्यादा देर तक आप समुद्र में डूब नहीं सकते हैं मतलब जल्दी, है ना। उसमें क्या है कि आपका समुद्र का पानी का जो है साधारण घनत्व पानी जो नॉर्मल पानी से ज्यादा होता है, इसलिए वो उस पर ज्यादा देर तैर सकते हैं आप लोग, क्योंकि समुद्री पानी का घनत्व साधारण पानी से ज्यादा होता है। और घनत्व जो है अधिक होने के कारण विस्थापित द्रव का भार अधिक होगा और उसमें तैरना आसान हो जाता है। आप लोगों ने ट्वेल्थ में पढ़ा होगा दोस्तों पल्लवन के बारे में, है ना। ये पल्लवन की विधि क्या है, तो पल्लवन के लिए किसी वस्तु का भार वस्तु में डूबे हुए भाग द्वारा विस्थापित द्रव्य के भार के बराबर होना चाहिए। तो ये आप पल्लवन का परिभाषित करता है यहाँ पे। तो आगे भी क्वेश्चन मिलेगा पल्लवन से। सवाल नंबर चलते हैं ग्यारह पे दोस्तों। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आ चुका है बिहार दरोगा में बहुत बार, वैसे बीपीएससी में भी पूछा गया है, आंसर कीजिएगा सोच समझ के। देखिए बैरोमीटर के लिए क्या क्या यहाँ पे जो है चार कथनों में से सही है ये आपको बताना है, तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा तो आंसर जरूर कर पाइएगा। बैरोमीटर को वायुमंडलीय दाब मापने हेतु प्रयुक्त किया जाता है, ये बात सत्य है बिल्कुल यहाँ पे, तो आंसर यहाँ पे कर लीजिएगा, ये बात सत्य है यहाँ पे, ठीक। ऊंचाई ज्ञात करने हेतु प्रयुक्त किया जाता है, नहीं, ऊंचाई के लिए नहीं उपयोग करते हैं इसका।
बैरोमीटर से हम लोग दोस्तों, या वायु दाब मापी यंत्र है ये, जिसके द्वारा वायुमंडल का दबाव मापते हैं हम लोग, और वायु दाब से मापने के लिए बैरोमीटर में पानी, हवा अथवा पारा का प्रयोग किया जाता है। तो ये भी बात सत्य है, यहाँ पे ध्यान रखेंगे। और यहाँ पे जो है मौसम के पूर्वानुमान हेतु ये इसका हम लोग उपयोग करते हैं। तो एक और चार ही आपका कथन यहाँ पे बिल्कुल सत्य दिखता हुआ नजर आ रहा है, तो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएंगे। जी हाँ, सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों यहाँ पे बारह पे आंसर करें। दोस्तों क्वेश्चन है यहाँ पे कि जल पृष्ठ पर लोहे के टुकड़े ने के तैरने का कारण क्या है। सिंपल सी बात है, देखिए जल पृष्ठ पर लोहा का टुकड़ा तैरेगा तो अगर ऐसे पानी वहां पे कम है तो डूब जाएगा वो तो, लेकिन टुकड़ा अगर है वहां पे तो इसके तैरने का कारण है कि लॉ ऑफ फ्लोएशन कहते हैं इसको। क्या कहते हैं, आ, मैं इसको लिख देता हूं, आप लोग शायद कभी इंग्लिश में देखेंगे तो लॉ ऑफ फ्लोएशन कहलाता है। क्या कहलाता है? Flotation, T I A T I O N, ठीक है। तो ये लॉ ऑफ फ्लोएशन है जिसको कि स्थायी संतुलन स्टेबल इक्विलिब्रियम के द्वारा मित केंद्र यानी कि मेटा सेंटर गुरुत्व केंद्र के ऊपर रहना चाहिए, तभी जो है जल पृष्ठ पर लोहा का टुकड़ा तैर पाएगा। तो अब कहने का मतलब क्या है, लोहे के टुकड़े का भार उसके द्वारा हटाए गए जल के भार से अधिक होना चाहिए, जिससे कि जल में वो डूब जाता है। और जब वस्तु का द्रव्य पर तैरता है तो उसका भार उसके द्वारा हटाए गए द्रव्य के भार के बराबर होता है। तो ये हमारा उत्तर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे A is the correct answer. लोहे द्वारा विस्थापित जल का भार लोहे के भार से कम होता है, इसलिए जल पृष्ठ पर लोहे का टुकड़ा तैरता हुआ नजर आएगा। सवाल नंबर तेरह पे चलते दोस्तों, इंपॉर्टेंट है ये भी क्वेश्चन। गिरती हुई वर्षा की बूंदें वेग के समीप सीमित है ना मान प्राप्त करती है, इसका कारण क्या है? तो वर्षा जब होती है तो आप लोग देखते होंगे कि गोलाकार बनता है उसका बूंद जब गिरता है तो, तो वायु द्वारा आरोपित श्यान बल लगता है, जिसके कारण गिरती हुई वर्षा की बूंदें वेग की सीमित मान प्राप्त करती है। क्या करती है? वर्षा के द्वारा है ना, वायु के द्वारा आरोपित श्यान बल लगता है उस पर। सीमांत वेग क्या होता है? सीमांत वेग जो कि मैंने बोला सीमित वेग है ना, सीमांत वेग, तो ये सीमांत वेग होता है दोस्तों two upon nine R square है ना, G into pascal minus delta बटे में म्यू। ठीक है, ये एक फॉर्मूला होता है, आप लोग याद रखे होंगे तो ठीक है, नहीं तो इसको याद करने की जरूरत नहीं है। ये ध्यान रखिएगा, जब कोई वस्तु तरल में गमन करता है, यानी कि तरल यानी कि लिक्विड में, तो पहले वो तीव्र वेग से नीचे जाता है, है ना। आप देखेंगे कि जो पानी की बूंदें गिर रही हैं वो क्या है, जिस अगर मान लीजिए तालाब में गिर रहा है कहीं, तो वो पहले नीचे जाता है और फिर नीचे से ऊपर फेंकता है उसको, ठीक है, तो गिरता है और वह यहाँ पे क्या होता है, फिर वेग से नीचे जाता है, लेकिन तरल के परतों के कारण जो घर्षण उत्पन्न होता है उसको नियत वेग कहते हैं। इसको हम लोग सीमांत वेग कहेंगे, जिसके चलते ये श्यान बल उसमें लगता है और वायु के द्वारा ये आरोपित होता है। तो सी उत्तर कर सकते हैं। सवाल नंबर चौदह पे चलते हैं, आंसर करिएगा।
द्रव्यों का वह गुण जिसके कारण ये अपनी भिन्न परतों के बीच सापेक्ष गति का विरोध करते हैं क्या कहलाती है? बिल्कुल आंसर कर सकते हैं दोस्तों, चौदह का आप उत्तर यहाँ पे कीजिएगा, इट्स अ बी, श्यानता कहलाता है। मैंने जैसा कि अभी बताया आपको, द्रव्यों का वह गुण जिसके कारण ये अपनी भिन्न परतों के बीच सापेक्ष गति का विरोध करें उसे हम लोग श्यानता कहते हैं। श्यानता दो तरल परतों के बीच कार्य करती है दोस्तों, ये ध्यान रखेंगे। यह तरल के परतों की गति और उसके विरोध करती है, दोनों ही पर यह कार्य करेगी। तो ये आंसर हम बी कर लेंगे। सवाल नंबर चलते हैं पंद्रह पे, आंसर करेंगे दोस्तों। चक्रण के कारण गतिक उत्थान होता है, चक्रण के कारण, तो क्वेश्चन पूछा गया है एग्जाम में, चक्रण के कारण जो है गतिक उत्थान मैग्नस प्रभाव कहलाता है। क्या कहलाता है? मैग्नस प्रभाव कहलाता है। ये एक वैज्ञानिक थे जिन्होंने इसका यहाँ पे इसका इफेक्ट बताया था। मैग्नस प्रभाव क्या कहता है कि वस्तु जो है वायुदाब यानी कि प्रेशर के चलते प्रभाव से अपने वास्तविक पथ से विचलित हो जाती है। ठीक है, वस्तु जो है ये अपने प्रभाव से, अपने वायुदाब से उसके प्रभाव को लेकर वास्तविक पथ से विचलित हो जाती है। फिर डॉपलर साहब आए और डॉपलर साहब ने इसका बताया कि आपेक्षिक गति के कारण ध्वनि की आवृत्ति में वृद्धि होने की कमी को बताते हैं ये। ठीक है, तो ये ध्यान रखेंगे। चलिए, तो ये ध्यान रखिए, आंसर ए हो जाएगा यहाँ पे। पास्कल प्रभाव क्या है? तो पास्कल का नियम द्रव्य के लिए बनाया गया है, द्रव्य से संबंधित है, दाब का प्रेशर के लिए। सवाल नंबर सोलह पे चलते हैं। क्वेश्चन है यहाँ पर इंपॉर्टेंट कि धारा रेखीय प्रवाह जिसके साथ द्रव्यों के लिए समान रूप से अधिक होता है। यहाँ तो आंसर कर लेंगे दोस्तों, निम्न घनत्व और उच्च श्यानता। D is the correct answer. सवाल नंबर चलते हैं सत्रह पे। समुद्र के पानी का घनत्व बढ़ता जाता है जैसे जैसे, घनत्व इज इक्वल टू द्रव्यमान बटे आयतन होता है, मैंने आपको बताया एम अपॉन भी लिख सकते हैं, तो ये ध्यान रखिएगा। तो द्रव्य बटे आयतन यानी कि समुद्र के पानी से, यहाँ समुद्र के पानी का घनत्व बढ़ता जाएगा जैसे जैसे गहराई और खारापन दोनों में वृद्धि होती है, तो वो उसका कारण बनता है। तो डी उत्तर कर लीजिएगा, इज द राइट आंसर. दोस्तों सवाल नंबर चलते हैं यहाँ अठारह पे आंसर करेंगे। नदी में तैरता जलयान का जब समुद्र में जाता है तो यह क्या होता है? तो ये क्वेश्चन आ चुका है एग्जाम में। नदी में तैरता जलयान जब समुद्र में जाता है तो यह क्या होगा? तो बिल्कुल उत्तर कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन नंबर अठारह का ए, यानी कि थोड़ा सा ऊपर उठ जाएगा यह, क्योंकि आपको बता दें कि समुद्र में जाता है तो उसका जो पृष्ठ तनाव होगा, यहाँ पे घनत्व जो होगा अपेक्षा समुद्र के पानी में घनत्व अधिक होगा, जिसके चलते उत्प्लावन होगा, यानी कि वो ऊपर तैरता हुआ नजर आएगा आपको ज्यादातर। समुद्री जल का पानी खारापन, नदी जो है जल का पानी अपेक्षा होता है, जिसके चलते समुद्र का जल का घनत्व नदी के जल से भी अधिक होता है। तो ये ध्यान रखेंगे, A is the correct answer. सवाल नंबर चलते हैं उन्नीस पे दोस्तों, आंसर कर लीजिएगा। इस्पात की गेंद पारे पर तैरती है क्योंकि, क्योंकि इस्पात की अपेक्षा पारे का घनत्व अधिक होता है, यही सेम कारण है। देखिए इंपॉर्टेंट सारे क्वेश्चन है तो ध्यान रखिएगा तो सब कुछ बनेगा, है ना। सवाल नंबर बीस पे चलते हैं। देखिए अत्यधिक ऊंचाई से क्वेश्चन है कि अत्यधिक ऊंचाई पर उड़ रहे वायुयान के अंदर क्या होगा? तो बिल्कुल देखिए कारण क्या बनेगा, वायु जो है पंपों की सहायता से सामान्य दाब बनाए रखा जा सकता है, तो यहाँ पे बी उत्तर तो कर लीजिएगा, है ना। और क्योंकि जैसे जैसे हम पृथ्वी की सतह पर आते हैं तो वायुमंडल का दाब कम होता जाता है, जिसके फलस्वरूप दाब का जो अंतर होता है, जिसे हम लोग दाबांतर कहते हैं, वो उत्पन्न होने लगता है और उसके चलते फिर अधिक ऊंचाई पर उड़ रहे वायुयान के अंदर वायुयान के पंपों का सहायता से हम लोग सामान्य दाब को बनाए रखते हैं। सवाल नंबर इक्कीस पे चलते हैं। क्वेश्चन है कि वायुमंडलीय दाब को मापने के लिए किस आवश्यक यंत्र की जरूरत पड़ती है? बिल्कुल कीजिएगा दोस्तों, बैरोमापी। बैरोमापी से हम लोग मापते हैं, याद रखेंगे, अभी मैंने आपको बताया भी, ठीक है। आर्द्रता किससे मापते हैं? तो आर्द्रता हम लोग बैरोमापी से ही माप लेते हैं और आर्द्रमापी से मापते हैं। और द्रव्य जो घनत्व है ये हम लोग जो मापते हैं अल्टीमीटर, अल्टीमीटर से मापते हैं ना, अल्टीमीटर से, ठीक है। ये नोट कर लीजिएगा आप लोग यहाँ से। सवाल नंबर चलते हैं बाईस पे आंसर कर लीजिएगा, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। हमारे शरीर पर वायुमंडल का दाब बहुत होते हुए भी हम उसे महसूस नहीं कर पाते हैं, क्योंकि क्योंकि उसके पीछे कारण है। जी हाँ, हमारे शरीर में जो रक्त होता है उसका दाब वायुमंडलीय दाब से कुछ अधिक होता है। तो ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएंगे हम लोग यहाँ पे, D is the correct answer, note कर सकते हैं। मनुष्य का नॉर्मल ब्लड प्रेशर कितना होता है, क्वेश्चन पूछेगा तो एक सौ बीस बटे अस्सी होता है, ये ध्यान रखिएगा, और जो कि वायुमंडलीय दाब से कहीं अधिक होता है। और ब्लड प्रेशर मापने वाला यंत्र को क्या कहते हैं, तो स्फिग्नोमैनोमीटर कहते हैं, स्फिग्नो स्फिग्नोमैनोमीटर कहते हैं, याद रखेंगे, है ना। तो यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में। सवाल नंबर तेईस पे चलते हैं मित्रों। यहाँ पे किसी स्थान पर बैरोमीटर में पारा एवं किसी अन्य द्रव्य का ऊंचाई का अनुपात वन इस टू फोर है तो द्रव्य का घनत्व क्या होगा? पारा से पूछा गया है, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर, है ना। किसी स्थान पर बैरोमीटर में जो पारा है किसी अन्य द्रव्यों का ऊंचाई का अनुपात वन इस टू फोर हो जाए तो द्रव्य का घनत्व में क्या होगा? तो बिल्कुल जाहिर सी बात है ये क्या होगा, जैसे समान स्थान पे होगा तो समान होगा, और जैसी ऊंचाई पे जाएगा तो बैरोमीटर में द्रव्य के ऊपर लगने वाला दाब के कारण उसका ऊंचाई बढ़ेगा, तो P one equal to P two हो जाता है।
तो यहाँ से आंसर आप लोग कर सकते हैं, जी हाँ 3.4 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। ये आप लोग का एक न्यूमेरिकल है यहाँ पे, और यहाँ पे जो है आप लोग प्रेशर निकालेंगे P1 one is equal to P two. तो P1 जो होगा आपका हाइट गुने D यानी कि जो डिस्टेंस हुआ है, और G यानी कि जो आपका ग्रेविटेशन का यहाँ पे वैल्यू होगा उसको पुट करेंगे। फिर यहाँ पे H2 D2, H2 D2 और G2 यहाँ पे लगाएंगे, तो इसको इक्वलिटी करेंगे यहाँ पे, और D2 का फॉर्म हमें नहीं पता है तो D2 ही हम लोग निकालेंगे। तो यह क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर लीजिएगा, तो ये 3.4 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब आएगा। तो आंसर ये हो जाएगा। सवाल नंबर चलते हैं 24 पे। देखिए क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है ये। भिन्न धातुओं के बने एक एक किलोग्राम के चार घन यानी कि क्यूब जल में तौले जाए तो क्या होगा? तो इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, 24 का उत्तर कर लीजिएगा। जी हाँ, न्यूनतम घनत्व वाले घन का भार न्यूनतम होगा। तो B is the correct answer, यहां से आप लोग नोट कर सकते हैं। जी हाँ, भिन्न धातु यानी कि अलग अलग तरह के दो धातु हैं और उनका जो क्यूब में है तो तौले जाने पर न्यूनतम घनत्व का भार जो है न्यूनतम ही होता है, क्योंकि देखिए जल में किसी वस्तु का भार इक्वल होता है वस्तु के द्वारा विस्थापित जल के भार के बराबर। तो आंसर कर लीजिएगा B is the correct answer. सवाल नंबर 25, हाइड्रोजन में भरा गुब्बारा निम्नलिखित में से किस आस, आसानी से ऊपर उठने लगता है या उठा उठा ले जाएगा? तो ये ध्यान रखिएगा किसे किस भार को उठा के ले जाएगा, ये क्वेश्चन पूछा गया यहाँ पे, तो ये ध्यान रखिएगा। हाइड्रोजन से भरा गुब्बारा एक किलोग्राम ढीले ढाले रूप से भरे पंखे के आ, से आसानी से वो उठाकर ले जा सकता है। तो यहाँ पे सी उत्तर कर सकते हैं आप लोग, ठीक है। अब इसके पीछे कारण क्या है, तो ढीले ढाले रूप में भरा हुआ पंखा का जो आयतन होगा वो क्या होगा, जिसके कारण ऊपर ले जाने वाले उत्प्लावन बल का मान अधिक हो जाएगा यहाँ पे। ये ध्यान रखिएगा, आंसर यहाँ पे हम लोग सी कर लेंगे, ठीक है। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 26 पे आंसर करिएगा। 25 ही क्वेश्चन है क्या? नहीं, यहाँ पे देखिए ये क्वेश्चन कहता है दोस्तों, यहाँ पे ध्यान से देख लीजिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट सारे क्वेश्चन है इस चैप्टर से जो कि आपको समझना चाहिए। किसी भी झील के, है ना, किसी झील के पत्थर फेंकने पर जैसे जैसे वह जल में नीचे डूबता है उस पर उत्प्लावन यानी कि जो बल है वो बढ़ेगा या घटेगा, या फिर फिर पहले बढ़ेगा या फिर घटेगा या फिर एक समान रहेगा। तो आंसर करिएगा दोस्तों एक समान ही रहेगा, ठीक है, क्योंकि झील में पत्थर फेंकने पर जैसे जैसे उत्प्लावन बल काम करता है या इसको, है ना, डूबता जाता है, ठीक है, और उस पर उत्प्लावन बल लगेगा जिसके चलते वो एक समान ही रहेगा, जिसके चलते वो डूब ही जाता है, ठीक है, ये एक समान होने के चलते ही होता है। सवाल नंबर सत्ताईस, पारे की दो बूंदों को संपर्क में लाने पर वो मिलकर एक बड़ी बूंद बनाती है, इसके कारण क्या है? न्यूनतम पृष्ठीय तनाव क्षेत्रफल बनाए रखना। C is the correct answer. सवाल नंबर अट्ठाईस, कांच की स्वच्छ प्लेट पर जी हाँ जल डालने पर पानी पतली परत के रूप में फैल जाता है, जबकि पारा डालने पर वो गोलीय बूंद बनाता है, तो इसका कारण क्या है? तो इसके कारण है दोस्तों जी हाँ कांच के साथ पारे के असंजन की अपेक्षा जल का ससंजन यानी कि कोहेंसन अधिक होता है, तो इसलिए उत्तर हमारा सी हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, नोट कर सकते हैं, एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है ये, एडिशन और कोहेशन दोनों के आसंजन और ससंजन जिसको हम लोग कहते हैं, एक ही पदार्थ के अणुओं के मध्य लगने वाले आकर्षण बल को ससंजन बल कहते हैं, यानी कि यह क्या कहते हैं, कोहेशन कहते हैं। और एक ही दो भिन्न भिन्न पदार्थों के अणुओं के मध्य लगने वाले आकर्षण बल को आसंजन बल कहते हैं, यानी कि एडिशन कहते हैं। तो ये क्वेश्चन आ चुका है एग्जाम में, पूछा गया है, इसलिए थोड़ा सा ध्यान जरूर रखेंगे यहाँ पे। सवाल नंबर उनतीस पे चलते हैं। क्रिकेट की घूमती यानी कि जो स्पिनिंग बॉल है, गेंद वायु में इधर उधर उछाल है ना, इधर उधर उछाल निम्नलिखित आधार के अनुसार स्पष्ट किया जा सकता है। तो देखिए जब आप स्पिन बॉलिंग करते हैं तो जैसे जहां बॉल टप्पा खाता है वहां से या तो राइट जाता है या तो लेफ्ट जाता है, दो ही चीज होता है। तो यहाँ पे क्या होता है, ये किसके कारण होता है, तो ये दोस्तों बर्नौली थ्योरम के चलते होता है, ठीक है। तो यहाँ से ध्यान रखिएगा, ये गेंद में वायु के इधर उधर उछलने का कारण दोलन या स्विंग हो सकता है, जिसको कि बर्नौली थ्योरम के द्वारा स्पष्ट भी किया गया है। बर्नौली थ्योरम क्या कहता है, ये क्वेश्चन पूछ सकता है। जी हाँ, ये इसके अनुसार कोई भी कोई भी असमान द्रव्य, जैसे दोनों मिलकर आदर्श द्रव्य बने, अर्थात द्रव्य द्वारा रेखीय प्रभाव में परिवर्तन ला दे, चाहे वो दाब का ऊर्जा हो या गतिज ऊर्जा हो या स्थितिज ऊर्जा हो, तो कांस्टेंट रहता है। तो ये हमारा बर्नौली थ्योरम कहता है। रेलवे प्लेटफॉर्म के किनारे पर पड़, खड़े युवक के सामने तेज गति से रेलगाड़ी गुजरने पर युवक क्या होगा? वहीं पर खड़ा रहेगा तो कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, प्लेटफॉर्म पर गाड़ी से दूर गिरेगा या फिर गाड़ी के ओर से गिर पड़ेगा या फिर गाड़ी की ओर उसमें दूर गिरता हुआ नजर आएगा वो, या चाल के ऊपर निर्भर करता है। तीस का उत्तर करेंगे दोस्तों, देखिए गाड़ी की ओर गिरता हुआ प्रतीत होगा वो। C is the correct answer, ठीक है, नोट कर सकते हैं। ये भी बर्नौली थ्योरम ही कहता है हमारा, जहां पे दाब अधिक होता है वहां वेग कम होता है, और जहां वेग अधिक होगा वहां पे दाब कम लगेगा।
तो जिसके चलते रेलवे प्लेटफॉर्म के किनारे खड़े युवक के सामने तेज गति से अगर रेलगाड़ी गुजरेगी तो युवक गाड़ी की ओर खींच जाएगा, है ना, तो गाड़ी की ओर गिर पड़ेगा, तो उसे एक्सीडेंट हो सकता है। इसलिए दूर खड़े रहें या अगर प्लेटफॉर्म पे गाड़ी आती है तो। फिलहाल दोस्तों यहाँ पे इसके आंसर्स भी दिए गए हैं, आप लोग आंसर्स चेक कर सकते हैं यहाँ से सभी। और इस Video के माध्यम से हमने वो तीस प्रश्नों का संग्रह आप लोगों तक साझा किया है इस चैप्टर से, जो कि ये चैप्टर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। आपको ये Video कैसा लगा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। तो अभी के लिए इस Video में इतना ही, मिलेंगे आपसे अगली Video में, तब तक के लिए जय हिंद।